Hello guys, welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम घर पर ही बच्चों के लिए strawberry puree आसानी से कैसे बना सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे स्ट्रॉबेरी, हम उसको साफ़ पानी के अंदर भिगो देंगे और उसमें हम डालेंगे जो एप्पल विनेगर होता है उसके एक ढक्कन के करीब हम उसमें ऐड करेंगे। इसके साथ क्या होगा, जो हमारी स्ट्रॉबेरी होंगी उसके ऊपर जो छोटे छोटे से कण होते हैं जो कि हमें नज़र नहीं आते हैं वॉश करते टाइम, हम ऐसे ही वॉश करते हैं, बस ऐसे खा लेते हैं। हमें इसको जो विनेगर वाला पानी है इसमें पाँच से सात मिनट तक भिगो के रखना है। तो आप खुद देखेंगे कि इसके पानी के ऊपर छोटे छोटे कण जो है वो ऊपर की तरफ आ जाएंगे। तो इसके साथ क्या होता है, जो भी कीटाणु वगैरह होते हैं वो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। तो इसके साथ जो स्ट्रॉबेरीज हैं हमारी वो अच्छे से क्लीन होती है। सो ये प्रोसीजर करना मत भूलिएगा। अब मैंने इसको साफ़ पानी के साथ वॉश कर लिया है। दो से तीन बार मैंने इसको पानी के साथ वॉश किया है। तो अब मैं क्या करूँगी, आप चाहे तो साफ़ कपड़ा ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर टिश्यू पेपर का यूज़ किया है। टिश्यू पेपर को मैंने इसमें बिछा दिया है नीचे और उसके ऊपर मैं एक एक करके जो स्ट्रॉबेरीज है उसको रख रही हूँ, ताकि जो हमारी स्ट्रॉबेरी है थोड़ी थोड़ी सी मतलब ड्राई हो जाए। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट में चार स्ट्रॉबेरी ली है। आप अपने बच्चे के हिसाब से जितनी मर्जी स्ट्रॉबेरी से ले सकते हैं। तो जो इसका ऊपरला हिस्सा होता है वो मैंने रिमूव कर लिया है। अब मैं इसको बीच से कट कर कर जो ऊपर एक हार्ड पार्ट होता है ना, तो बस उसको भी मैं रिमूव कर दूंगी। सो यहाँ पर मैंने जो पीसेस हैं उसको टू हिस्सों में कट कर लिए हैं। अब मुझे चाहिए, मैं फॉक के साथ इसको बस ऐसे हमने बस मैश कर देना है। ये बहुत ही इजी वे के साथ मैश हो जाता है, बहुत ही इजी वे के साथ पाँच से दस मिनट तक ये जो हमारी strawberrypuree है वो बनकर रेडी हो जाती है। आप चाहो तो इसको एक कांच के कंटेनर में डालकर स्टोर कर कर भी रख सकते हैं एक से दो दिन। सो तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप। जो बच्चे मतलब सॉलिड फूड अच्छे से खा लेते हैं तो वो ऐसे जो strawberrypuree है वो खा सकते हैं। और जिन बच्चों को दिक्कत होती है कि छोटे-छोटे पीस से भी कई बच्चे क्या करते हैं बाहर निकाल देते हैं, छोटे होते हैं, तो बस उसके लिए मैं आगे एक और स्टेप बताऊंगी। अब लास्ट में मैं, क्योंकि स्ट्रॉबेरी जो हमारी होती है उसकी जो तहसील होती है वो खट्टी होती है, तो मैं यहाँ पर एक छोटा स्पून जो है वो हनी ऐड कर रही हूँ। जी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हैं, आप ना चाहो तो ना डालें। सो यहाँ पर हमारी जो strawberrypuree है वो बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। अब आप बच्चे को सर्व करें। और अब मैं आपको आगे बताऊंगी स्टेप टू।
स्टेप टू में जो हम हमने जो strawberry puree को मैश कर दिया था, उसको हम जो चाय पोनी वगैरह होती है ना, ऐसे ही हम बस उसको, उसके अंदर डालकर उसको अच्छे से हमें छान लेना है। छान कर हमारे पास जो स्ट्रॉबेरी का होगा ना, वो एक स्मूदी टाइप बन जाएगा, बिल्कुल सॉफ्ट, उसमें कोई भी किसी भी तरह का जो मोटा हिस्सा होता है वो नहीं आएगा। सो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you for watching my video guys.